हेलो दोस्तो गुस्सा बेहद ही खतरनाक चीज होती है गुस्से से पता नहीं लोग क्या से क्या कर जाते हैं लेकिन गुस्से में बल्ले बाजों ने बना दिये वर्ल्ल रिकॉर्ड ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ी बात है कि गुसे में बल्ले बाजी करते हुए बल्ले बाजों ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिये नमबर एक पर आती है हर्शल गिप्स हर्शल गिप्स दक्षिन अफरीका क्रिके टीम के बेहद ही शानदार बल्ले बाज हैं जिन्होंने साल 2005 में औस्टेलिया के खिलाफ वन डे मैच में 111 गेंदों में 175 रनों की बहतरीन पारी खेली थी और अपनी टीम की जीत के बाद हर्शल गिप्स ने एक इंटरव्यू में बताया कि ये पारी उन्होंने बेहद ही गुसे में खेली थी गुसे में तावर तोरध हंगामा मचा दिया हर्शल गिप्स ने नमबर दो पर है युवरा सिंग युवरा सिंग के गुसे को कौन नहीं जानता दोस्तो भारती क्रिकेटीम के पूर्व दिगच खिलाडी और सिकसर किंग के नाम से मशूर युवरा सिंग ने साल 2007 में T20 विशकप में बेहद ही शानदार परदर्शन किया था और इसी मैच के दुरान युवरा सिंग ने स्टूर्ट ब्राड की 6 गेंदों में 6 चक्के मारे थे बता दे इस मैच के दुरान एंडरी फिलिंट ओफ के साथ युवरा सिंग की कहा सुनी हो गई थी और उसके बाद गुसे में आकर युवरा सिंग ने स्टूर्ट ब्राड की 6 गेंदों में लगातार 6 चक्के ठोक दिये थे युवरा सिंग का गुसा तो वैसे ही बहुत खतरनाक है नमबर 3 पर है दिनेश कार्तिक जी हाँ दोस्तों आपने सही सुना दिनेश कार्तिक को भी गुसा आता है पार्तेकर के टीम के बहतरीन विकट कीपर पल्ले बाज दिनेश कार्तिक ने शिरिलंका में खेली गई निदास टॉफी के फाइनल मैच में मात्र आठ गेंदों में नाबाद 28 रन बनाकर भारते टीम को जीत दिलाई थी और दिनेश कार्तिक ने ये पारी बेहत ही गुसे में खेली थी क्योंकि कप्तान रोही शर्मानी उनको छटे नमबर पर बल्ले बाजी करने के लिए ना भेज कर साथ नमबर पर बल्ले बाजी करने के लिए भेजा था जिस कारण दिनेश कार्तिक बेहत गुसे में आ गए थे दोस्तों अपनी राए कमेंट करिए क्या गुस्से में आपने भी कोई ऐसा काम किया है जिससे कोई ना कोई बात ऐसी हो जो आपको आज भी याद हो क्या आपने गुस्से में क्रिकेट खेला है कोई बल्ले बाजी की है तो अपना रिकॉर्ड हमें बताएं गुडबाई दोस्तो जैहिन दोस्तो